दूपी के रामपूर में जहरीला पदार्त खाने से विवाहिता की दर्दनात मोथ हो गई पुलिस ने आरोपी पती को हिरासत में लेकर जान शुरू कर दी है आपको बतादे कि माई के वालों ने दहेज हत्या करने का गंभीर आरोप लगाया है मृतिका के परिजनों ने कहा है कि आरोपी पती दहेज के लिए टोर्चर करता था कई बार विवाद हो चुका था आपको बतादे कि तीन महापूर्व केला खेडा निवासी शन्नो का मसवासी के सेमरा लाड़ पूर निवासी हनीव से हुआ था पुलिस ने जाज पर्ताल के बाद शब को पोस्ट माटम के लिए जीरा स्पताल भेज दिया है इस मामले में सीओ स्वाड ने बताया कि मृतिका के भाई राहत जान ने तहरीर दी है कि उसकी बेहन को जहरीला पदार्थ खिला कर हत्या कर दी गई है जिसमें आरोफी पती अनीज को हिरासत में ले लिया गया है और आगे की कारेवाही शुरू कर दी गई है रामपूर से समधाता रवी सैनी की रिपॉर्ट अच्छा आपकी बेहन की मेरीज कितने नाइम हो चुए तो सेमरा लाड़ा करों जिनकी आज डैथ हुई है तीन महीने अच्छा क्या मामला पूरी जानकारी बताई यह मतलब रात जो है इन्होंने यह बताया था कि अपनी बहन को ले जा भान के पिर बाद में बूनाया गए इसने दवाई का लिए जेहर खा लिया कि उसके बाद में फिर सुबह हमें पता लगा कि खतम होई तो हम अच्छा पुलिस मोके पर है आरुप्य को ग्रफतार किया है है महिला की मौत हो ये जहरिला पतार किया है सरुपूर्पूर अपर नाम की महिला के भाई ने राजजान ने अफियार दिया थाने में मेरी बहन को हनीच उसका विदिक कारवे की जारी है और पर्थम दश्टा जो लग रहा है कहां उसकी मोथ हुई अन्नेचरल ड्याथ है प्याइम के बाद में जो भी कारवे होगी की जाएगी इसके पती को पूछ ताच के लिए लिया गया है ऐसे ही लेटेश पर पाने के लिए बेल इकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद JBD Banquets Enterprise